तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले business की। Business को है बढ़ाना तो Sales करते आना चाहिए। आप कोई भी business करते हो, अगर उसको आपको बढ़ाना है, उसको बड़ा करना है, तो आपको Sales करते आना चाहिए। अगर आप Sales करना नहीं सीखे तो हो सकता है कुछ दिनों बाद आपके business को, जहां से आपका business रन होता है, उस दुकान को, उस शटर को ताला लगाना पड़ सकता है। क्या आप जानते व्यापार में सात तरह के P होते, वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते, चाहे आप कोई भी व्यापार कर रहे हो, अगर आप नेटवर्क Marketing भी कर रहे हो तो ये सात P है, एक तरह के सात P है, यह सात P बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते। तो आज के वीडियो में हम इन सात पीस के बारे में जानने वाले। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Samir Sharad Deshkar, मैं नागपुर शहर में रहता हूं और atomy इंडिया में एज ए स्पेशल एजेंट करके कार्यरत हूं और साथ ही साथ मैं एक पेंडुलम डाउजिंग भी करता हूं। पेंडुलम डाउजिंग से आपके सवालों के जवाब आपको हाँ या ना में मिल सकते हैं। जैसा मेरी लड़की की शादी इस साल होंगी क्या, मेरे लड़के की शादी इस साल होंगी क्या, मेरे लड़के को यह जॉब मिल सकता है क्या, इस तरह के जवाब। या आपका कोई यह सवाल हो सकता है कि मैं हिमोहिम के कितने पाउच पर डे ग्रहण करूं, इन सवालों के जवाब आपको मिल सकते हैं। उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, उस पर फ़ोन लगाना पड़ेगा, उस पर कॉल करना पड़ेगा, तो मैं आपको गाइडेंस दे सकता हूं। तो बढ़ते आज के वीडियो की तरफ। तो हम देखने वाले सात पीस के बारे में। यह सेवन पीस हमको हमारे atomy के business में भी बहुत ज़्यादा सहायक है। और कैसे सहायक है, कैसे इन सेवन पीस पे हमको काम करना है ताकि हम atomy का business बड़ा कर सके और एक मुकाम हासिल कर सके, यह आज के वीडियो में हम देखने वाले। तो पहला P होता है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट को हिंदी में बोलते उत्पाद। प्रोडक्ट किसी भी किसी भी व्यवसाय की सफलता के लिए महत्वपूर्ण है। कोई भी व्यवसाय हो आपका, उसके सफलता पाने के लिए प्रोडक्ट ही महत्वपूर्ण कुंजी है, महत्वपूर्ण चीज है। प्रोडक्ट्स रेवेन्यू जनरेट करते, ब्रांड की आइडेंटिटी बनाते, मार्केट शेयर में इंक्रीज करते। मार्केट के अंदर जो प्रोडक्ट अपना शेयर है ना, वैल्यू जो होता है, जितना ज़्यादा Sales होता है तो अपना शेयर बढ़ाते जाता है, शेयर इंक्रीज करते। और नए इशू, नए जितने भी इनोवेशंस होते हैं, बहुत सारे नए नए इनोवेशंस आज की युवा पीढ़ी निकालती है, उसको भी अपनाने में मार्केट में प्रोडक्ट ही मदद करता है। तो ऐसे business व्यापार जो प्रोडक्ट को डेवलपमेंट को प्राथमिकता देते हैं, ऐसा जो भी व्यापार है या business है आपका जो प्रोडक्ट के डेवलपमेंट को प्राथमिकता देते और उच्च गुणवत्ता वाले प्रोडक्ट्स मार्केट में पेश करते, हाई गुणवत्ता वाले प्रोडक्ट्स जो मार्केट में पेश करते, उनके सफल और समय के साथ बढ़ने की संभावनाएं अधिक होती है। ऐसे प्रोडक्ट जो मार्केट में उच्च गुणवत्ता वाले गुणवत्ता वाले प्रोडक्ट है और समय के साथ खुद में बदलाव करते रहते हैं, ऐसे प्रोडक्ट सफल भी हो सकते हैं और उनका business अधिक समय तक लंबा चल सकता है। atomy क्या करता है? atomy कस्टमर के नीड को जानकर ऐसे ही प्रोडक्ट बनाता है। atomy के प्रोडक्ट्स वर्ल्ड के अंदर में बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करते, आप सर्च कर लेना। atomy ने दुनिया में अपनी ब्रांड की एक अलग ही पहचान बनाई हुई है। atomy की तरह कोई दूसरे ब्रांड अवेलेबल ही नहीं है। atomy का मार्केट में शेयर दिन ब दिन बढ़ते जा रहा है। atomy के जो भी प्रोडक्ट्स है, जहां जहां atomy लॉन्च हुई है वहां वहां उनका प्रोडक्ट शेयर्स बढ़ते जा रहा है। atomy नए नए इनोवेशन वाले या इनोवेटिव प्रोडक्ट्स मार्केट में लेकर आती है जो ग्राहकों ग्राहकों की जरूरत है। अगर आप बात करें, अभी atomy ने इलेक्ट्रिक टूथब्रश भी लॉन्च कर दिया। इलेक्ट्रिक टूथब्रश एक नया इनोवेशन है जो आज के मार्केट की जरूरत है। इस तरह नई नई जरूरतों के हिसाब से atomy अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करता है। इसीलिए सेवन P के अंदर में पहला P होता है प्रोडक्ट, जिसके अंदर atomy पूरी तरह से खरा उतरता है। दूसरा होता है प्राइसिंग। कोई भी प्रोडक्ट का प्राइसिंग यानी मूल्य निर्धारण। प्राइसिंग की बात करें यानी मूल्य निर्धारण। प्राइसिंग किसी भी व्यावसायिक business की रणनीति होती है। एक business की जो रणनीति की बात करें ना, तो उसका मूल्य होता है, उसका प्राइस होता है। एक यह एक business का अनिवार्य पहलू है। यह डायरेक्टली रेवेन्यू जनरेट करता है। जो प्राइस होता है वो रेवेन्यू जनरेशन का काम करता है, प्रतिस्पर्धा स्पर्धात्मक लाभ देता है। आपके जो भी प्रतिस्पर्धा है उनसे आपको लाभ दिलाने में, अगर आपका प्राइस अच्छा है, प्रोडक्ट अच्छा है, तो आपको Sales ज्यादा होता है, तो उसको उसके कारण आपको ज्यादा लाभ मिलता है। मार्केट की पोजीशनिंग और प्रॉफिट मार्जिन को भी प्रभावित करता है। आपकी प्रॉफिट मार्जिन आपके प्रोडक्ट के प्राइस के ऊपर डिपेंड करती है। एक सुनियोजित यानी एक तरह का सुनियोजित मूल्य स्ट्रैटेजी व्यवसाय को सफल होने और लंबी अवधि यानी लॉन्ग टर्म में ग्रो करने में मदद करता है। अगर आपका प्रोडक्ट का प्राइस अकॉर्डिंग टू आपका जो प्रोडक्ट है, आपके प्रोडक्ट के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स है उसके अनुसार रहा, तो आप लंबी घोड़े लंबे घोड़े बन सकते हैं मार्केट के अंदर तक। बहुत लंबे समय तक अपना प्रोडक्ट मार्केट में दौड़ा सकते हैं, लोग आपके प्रोडक्ट की डिमांड कर सकते हैं। atomy इसमें क्या करता है? atomy प्रोडक्ट से जो रेवेन्यू आता है उसको समान रूप से जितने भी एलिजिबल डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, atomy के जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, उनमें रैंक के हिसाब से डिवाइड करता है।
जो भी रेवेन्यू मार्केट में Sales करने के बाद आता है, समान रूप से जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स है उनके रैंक के हिसाब से डिवाइड करता है। प्रोडक्ट का जो प्राइस है वह एब्सोल्यूट क्वालिटी के तहत है, यानी atomy के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो प्रीमियम रेंज में होने के बावजूद भी कम प्राइस में मिलते हैं। atomy के जो प्रोडक्ट्स है, आपको लगता होगा atomy के प्रोडक्ट्स का प्राइस बहुत हाई है, लेकिन atomy के जो प्रोडक्ट्स है वो प्रीमियम रेंज के। आपको लोकल रेंज से इसको कंपेयर नहीं करना है, प्रीमियम रेंज से आप जब कंपेयर करोगे तो आप पाओगे कि लो प्राइस होती है और एब्सोल्यूट क्वालिटी होती है atomy के प्रोडक्ट की। मार्केट में जो प्रीमियम रेंज के जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं आप सर्च कर लेना, वह एक्सक्लूसिव प्राइस में बिकते हैं। आपने देखा होगा प्रीमियम रेंज के जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं मार्केट के अंदर में एक स्पेशल एक्सक्लूसिव प्राइस होता है उनका, और atomy के प्रोडक्ट प्रीमियम रेंज होने के बाद भी लो प्राइस है, बहुत ज्यादा कम प्राइस है। एक्सक्लूसिव प्राइस जो प्रीमियम रेंज के प्रोडक्ट का होता है उनसे लगभग आधा प्राइस होता है। atomy के प्रोडक्ट के प्राइस, यानी आप सोच रहे होंगे बहुत ज्यादा हाई है, तो atomy का प्रोडक्ट का जो प्राइस है बहुत ज्यादा कम भी नहीं है, बहुत ज्यादा भी नहीं है ना, टू हाई भी नहीं है, टू लो भी नहीं है। क्यों बताता हूं मैं आपको। टू लो प्राइस होने पर लोगों को लगता है कि प्रोडक्ट की क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज करा गया हुआ है। अगर atomy एक प्रोडक्ट बीस रुपए में निकाल दे तो लोगों को लगेगा atomy ने अपने क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज कर दिया। और अगर atomy एक प्रोडक्ट का प्राइस अगर दस हजार कर दे, अगर एक क्रीम है उसका दस हजार कर दे, तो लोगों को लगेगा कि प्रोडक्ट का प्राइस बहुत ज्यादा है क्वालिटी के अनुसार। इसीलिए atomy का प्रोडक्ट का जो प्राइस होता है ना बहुत कम होता है ना बहुत ज्यादा होता है। इसीलिए atomy के प्रोडक्ट एब्सोल्यूट क्वालिटी और एब्सोल्यूट प्राइस के अंदर में जो प्रीमियम रेंज में आते प्रोडक्ट वैसे प्रोडक्ट मिलते हैं। इसीलिए atomy के कुछ प्रोडक्ट्स दुनिया में नंबर वन पोजीशन पे है। आप सर्च कर लेना, atomy के एक चार पांच प्रोडक्ट्स जो है दुनिया में नंबर वन के पोजीशन पे। तीसरा होता है हमारा प्रोडक्ट प्रमोशन। तीसरा P होता है प्रोडक्ट का प्रमोशन, उत्पाद का प्रचार। प्रोडक्ट का प्रचार किसी भी व्यवसाय का एक अनिवार्य पहलू है। यह लोगों में जागरूकता बढ़ाता है, Sales को जनरेट करता है, प्रोडक्ट्स के बारे में लोगों में अवेयरनेस बढ़ाता है, ब्रांड की इमेज बनाता है। कौन बनाता है? प्रोडक्ट का प्रमोशन ही बनाता है। प्रोडक्ट खुद का डिफरेंशिएशन क्रिएट करता है। मार्केट में जो प्रोडक्ट रहते हैं वो खुद का डिफरेंशिएशन क्रिएट करता है। जब हम प्रोडक्ट का प्रमोशन करते हैं तब मार्केट में अपना खुद का शेयर बढ़ाता है, नए इनोवेशन जो भी होते हैं प्रोडक्ट में उसको बढ़ावा मिलता है। अगर इफेक्टिवली प्रोडक्ट का प्रचार किया जाए तो business प्रभावी ढंग से बढ़ता है और ग्रो करता है लॉन्ग टर्म में। अगर आप प्रॉपरली सही तरीके से business का प्रमोशन करते हैं तो।
atomy इसमें क्या करता है? atomy आपकी मदद करता है सोशल मीडिया पे प्रोडक्ट के बारे में प्रमोशन करके। atomy के जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल है, हर प्लेटफॉर्म पे atomy अपने प्रोडक्ट्स की प्रमोशन करता है। स्पेशली atomyindia की बात करूं तो atomyindia के नाम से अलग-अलग चैनल्स बने हुए सोशल मीडिया पे, वहां atomyindia हर एक प्रोडक्ट को प्रमोट करते रहता है। atomy देता है आपको हर प्रोडक्ट का ट्रेनिंग ताकि आप मार्केट में प्रोडक्ट को सही तरीके से पिच कर पाए, यानी प्रोडक्ट में क्या विशेषता है, ये प्रोडक्ट यूज करने से क्या-क्या फायदा आपको मिल सकता है, ये सब जानकारी अगर आप atomy के प्रोडक्ट ट्रेनिंग में भाग लेते हो कंपनी के, तो यह आप लोगों को बता सकते हो। इस, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सिर्फ आपको थोड़ा सा वक्त निकालना पड़ेगा। एक जो जूम मीटिंग होती है चार बजे डेली होती है कंपनी की तरफ से, जहां कंपनी अपने प्रोडक्ट्स की जानकारी देती है, उसमें आपको सहभाग लेना पड़ेगा ताकि आपके पास प्रोडक्ट की जानकारी आए और आप लोगों को सही तरीके से पिच कर सके, सही तरीके से प्रोडक्ट के बारे में जानकारी दे सके और आपके सेल में बढ़ोतरी हो। चौथा पी होता है पीपल। पीपल्स यानी लोग। कोई भी व्यवसाय में लोग जरूरी है, लोग यानी ग्राहक भी होते हैं। लोग किसी भी व्यवसाय में महत्वपूर्ण घटक होते हैं। कोई भी व्यवसाय हो, किसी व्यवसाय में सफलता के लिए, यानी कोई भी व्यवसाय हो आप बात करें तो उसके सफलता के लिए कर्मचारी, ग्राहक लगते हैं, सप्लायर लगते हैं, इन्वेस्टर लगते हैं और कम्युनिटी यानी समुदाय भी लगता है। सभी लोग आवश्यक है, सभी ये चीजें जितनी भी है ना कोई भी business में आवश्यक है। इन लोगों की नीड्स एंड इंटरेस्ट को ध्यान रखकर business में सफल हो सकते हैं। इन्हीं लोगों के यानी जो भी कर्मचारी है, ग्राहक है, सप्लायर है, आपके इन्वेस्टर है, कम्युनिटी है, इनके हितों को या इनके इंटरेस्ट को, इनके नीड्स को ध्यान में रखकर हम business में सफल हो सकते हैं और लंबे समय के लिए, लंबे समय के लिए व्यवसाय, व्यवसाय को चला सकते हैं। इसमें atomy आपको क्या देता है? atomy आपको देता है कुशल कर्मचारियों की सेना, वह भी दुनिया भर के अंदर में। atomy के हर जितने भी कंट्रीज है वहां खुद के ऑफिस है, खुद के स्टाफ है, तो एक कुशल सेना, कर्मचारियों की सेना atomy के पास है। साथ में देती है दुनिया के बेस्ट सप्लायर्स। दुनिया भर में जितने भी बेस्ट सप्लायर्स है, बोलो तो मैन्युफैक्चर भी आप बोल सकते हैं इनको, यह देती है। साथ ही साथ हमें इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारे लिए इन्वेस्ट करती है खुद atomy. हमें कोई इन्वेस्टर ढूंढना नहीं है, हमें कोई सप्लायर नहीं ढूंढना है, हमें कोई मैन्युफैक्चर नहीं ढूंढना है। यह सब काम हमारे बिहाफ में atomy खुद करती है। atomy दुनिया भर से अच्छे अच्छे जो भी मैन्युफैक्चर है, जो वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट है, उनको ढूंढ के लाती है। उन्हीं के साथ अपना खुद का सप्लायर का एक अग्रीमेंट करती है और उसी के तहत हमको प्रोडक्ट्स मिलते हैं। हमको सिर्फ प्रोडक्ट को पुश करना पड़ता है, हमें सिर्फ ढूंढने लोग यानी ग्राहक, पीपल, हमको सिर्फ पीपल का पी जो लोग से उन्हीं को इस पी के अंदर में हमको ढूंढना है। पांचवा होता है पी, प्रोडक्ट का प्लेसमेंट। हम प्रोडक्ट का प्लेसमेंट कैसे करते हैं यह भी बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। व्यवसाय में प्रोडक्ट प्लेसमेंट एक महत्वपूर्ण Marketing का टूल है। यह प्रोडक्ट की विजिबिलिटी बढ़ाता है। अगर आपका कोई दुकान है और आपने, या आप समझ लीजिए आप atomy में काम कर रहे हैं, आपके घर में लोग आ रहे हैं, तो प्रोडक्ट आपका विजिबल होना चाहिए। आपके घर में कोई शोकेस है तो शोकेस के अंदर सामने में आपके मेन हॉल के अंदर में आप जहां काम कर रहे हैं वहां के प्रोडक्ट आपको विजिबल रखना चाहिए। जहां आप देखते होंगे सुपर शॉप्स के अंदर में सामने में प्रोडक्ट रहते हैं, प्रोडक्ट्स विजिबल होते हैं। ये एक Marketing का बहुत अच्छा टूल है। प्लेसमेंट क्या करता है, जो प्रोडक्ट का प्लेसमेंट होता है वो ग्राहक, जितने भी ग्राहक है उनको सकारात्मक रूप से प्रभावित करता है। आपके जो भी ग्राहक है उनको प्रभावित करता है, ग्राहकों में विश्वसनीय बढ़ाता है, ग्राहकों के साथ भावनात्मक संबंध बनाता है, आपकी प्रोडक्ट एक मजबूत ब्रांड वैल्यू भी बनाता है। अब देखिए ग्राहकों के बीच संबंध कैसे रहेंगे। अगर हमारे घर में कोई आ रहा है और हमारे atomy के प्रोडक्ट हमारे शेल्फ में, हमारे रैक में लगे हुए देख रहे, तो लोग उससे अट्रैक्ट होंगे, उनको लगेगा यह भी बंदा ये प्रोडक्ट यूज कर रहा है। हम सिर्फ प्रोडक्ट के बारे में बता रहे किसी को और हमारे घर में वही प्रोडक्ट नहीं है, तो हमारे ऊपर उनका विश्वास कैसे बढ़ेगा, विश्वसनीयता कहां से आएंगी। इसीलिए प्रोडक्ट को एक सजा के रखना शोकेस के अंदर में, ताकि लोगों के तुरंत जब हमारे हॉल के अंदर में एंट्री करे तो वो प्रोडक्ट उनको दिखना चाहिए। atomy इसमें आपको क्या देता है, आपको देता है Ecommerce प्लेटफॉर्म, जो आज के तारीख की जरूरत है। आज बहुत कम लोग होते जो बाहर जाके शॉपिंग करते हैं बड़े-बड़े सिटीज के अंदर में। नए बच्चे जो है वो सब ऑनलाइन के तरफ ही प्रेफर करते हैं, तो ऑनलाइन का Ecommerce प्लेटफॉर्म देता है। साथ ही साथ atomy आपको देता है हर शहर के अंदर में एजुकेशन सेंटर की सुविधा है। उस एजुकेशन सेंटर के अंदर में आप प्रोडक्ट को फिजिकली फील करा सकते हैं। आपके जो ग्राहक है उनको उस एजुकेशन सेंटर में ले जाके जितने भी atomy के प्रोडक्ट्स इंडिया में लॉन्च हुए उन प्रोडक्टों का फीलिंग दे सकते हैं, उन प्रोडक्टों को छू सकते हैं, उन प्रोडक्ट का एक्सपीरियंस उनके ऊपर खुद के ऊपर एक ट्रायल भी वो लोग ले सकते हैं। यह सब सुविधा आपको atomy एजुकेशन सेंटर में मिलता है। atomy तो वैसे ही दुनिया का एक विश्वसनीय ब्रांड है। और ब्रांड क्यों बना है? Ecommerce के कारण और atomy एजुकेशन सेंटर के कारण, जो जो लोगों को सुविधा प्रोवाइड करवाते हैं। छठवां पी होता है प्रोडक्ट की पैकेजिंग। प्रोडक्ट पैकेजिंग व्यवसाय का महत्वपूर्ण पहलू है किसी भी व्यवसाय के अंदर में। यह प्रोडक्ट को प्रोटेक्ट करता है। आपका जो भी पैकेजिंग होता है वो प्रोडक्ट को प्रोटेक्ट करता है, प्रोडक्ट को एक विजुअल आइडेंटिटी देता है। अगर आपका प्रोडक्ट जिस पैकेज में आता है उस पैकेज से उसको विजुअल आइडेंटिटी देता है। जो प्रोडक्ट होता है उस प्रोडक्ट के अंदर क्या है उसकी इंफॉर्मेशन उस पैकेट के ऊपर होती है, जो पैकेजिंग होती है उसके ऊपर होती है। पैकिंग प्रोडक्ट की कन्वीनियंस को बढ़ाता है, यानी लोगों को कन्वीनियंस, कन्वीनियंस हो जाता है प्रोडक्ट को कैरी करना, इसलिए कन्वीनियंस बढ़ाता है पैकेजिंग आपकी। प्रोडक्ट को प्रमोट करने में भी मदद करता है। जितनी अच्छी पैकेजिंग होंगी उतना अच्छा लोग उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, इसीलिए प्रोडक्ट पैकेजिंग को प्रमोट करता है। और दूसरे कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट से खुद की अलग पहचान भी बनाता है। दूसरी जो भी कॉम्पिटिटिव कंपनीज होंगी उनके प्रोडक्ट्स और आपके प्रोडक्ट्स अगर सेम है तो एक तरह से अलग पहचान, खुद को अलग दिखाने की कोशिश भी प्रोडक्ट की पैकेजिंग करती है। अगर प्रोडक्ट के पैकेजिंग को प्रायोरिटाइज किया जाए, यानी पहले प्रायोरिटी, प्रायोरिटी पैकेजिंग को ठहराया जाए, तो व्यवसाय को सकारात्मक ग्राहक मिलते जो ब्रांड, ब्रांड की लॉयल्टी बढ़ाते और Sales के साथ रेवेन्यू भी बढ़ाते। अगर प्रायोरिटाइज किया जाए, आपका जो प्रोडक्ट का जो पैकेजिंग है इसको प्रायोरिटाइज किया जाए तो आपके ब्रांड की लॉयल्टी बढ़ती है, Sales बढ़ता है, रेवेन्यू बढ़ता है। atomy आपको क्या देता है? atomy देता है आपको वर्ल्ड क्लास लग्जरी पैकेजिंग। आपके प्रोडक्ट्स, atomy के जो प्रोडक्ट्स है उनके जो पैकेजिंग होती है वर्ल्ड क्लास होती है। लग्जरी प्रोडक्ट की जैसी पैकेजिंग होती है वैसी पैकेजिंग atomy के प्रोडक्ट्स की होती है। इजी टू यूज होते हैं। जो भी atomy के प्रोडक्ट की जो पैकेजिंग होती है वो इजी टू हैंडल होती है, इजी टू इजी हम लोग हैंडल कर सकते हैं उसको। और इजी टू यूज जो अंदर में कंटेनर्स भी होते हैं, अगर शैम्पू की बात कर ले हम, कंडीशनर की बात कर ले, तो इजी टू यूज कंडीशनर होते हैं, या फिर, अ, क्रीम्स की भी बात कर ले वो भी इजी टू यूज होती है। साथ ही साथ प्रोडक्ट की पहचान को दुनिया में अलग दिखाता है। हमारी जो पैकेजिंग है atomy की वो दुनिया में और किसी कंपनी की इस तरह की पैकेजिंग ही नहीं है, दुनिया में अलग दिखाती है atomy की पैकेजिंग। सातवां और आखिरी P होता है किसी भी business के अंदर में प्रायोरिटी, यानी प्राथमिकता। किसी भी व्यवसाय में प्राथमिकता महत्वपूर्ण होती है। यह सबसे महत्वपूर्ण कार्यों और लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित करने में मदद करता है। प्रभावी ढंग से टाइम मैनेजमेंट करते आना चाहिए, गोल सेटिंग करते आना चाहिए, डिसीजन मेकिंग, हमको हमको कौन सा डिसीजन लेना, किस वक्त लेना, यह भी लेते हुए आना चाहिए। ये इस सब के अंदर में प्राथमिकता ही मदद करता है। प्रायोरिटी मदद करता है जो भी अवेलेबल रिसोर्सेस आपके पास है, जो प्रायोरिटी है वो आपको मदद करती है। आपके पास जो आज के तारीख में, आज के क्षण में जो अवेलेबल सोर्सेस है उनको इफेक्टिवली अलोकेट करने में, ताकि बदलती परिस्थितियों में भी आपका व्यवसाय चलता रहे और आपके लक्ष्य, जो भी लक्ष्य है आपके, जो भी उद्देश्य है उनको आप आपके व्यवसाय में पा सके। इसीलिए प्राथमिकता बहुत जरूरी होती है। सातवां P कोई भी व्यवसाय के अंदर में। atomy क्या करता है? atomy आपको देता है बदलती न्यू टेक्नोलॉजी।
आपको न्यू टेक्नोलॉजी ढूंढने की जरूरत नहीं है, atomy खुद ही आपके लिए बदलती न्यू टेक्नोलॉजी लेके आता है और जो भी न्यू रिसोर्सेस या टेक्नोलॉजी आते उसको atomy आपके लिए सबसे पहले लेकर आता है। दुनिया के अंदर जो टेक्नोलॉजी आने वाली है या जो टेक्नोलॉजी पे काम चल रहा है वह टेक्नोलॉजी atomy पहले आपके लिए लेकर आता है, ताकि आपका व्यवसाय निरंतर चलता रहे, आपके व्यवसाय में कभी भी कोई भी बाधा निर्माण न हो, आपका व्यवसाय निरंतर चलता रहे। तो आप समझ गए होंगे आज के वीडियो से कौन से महत्वपूर्ण पीस है business के लिए। पहला होता है प्रोडक्ट, दूसरा होता है प्राइसिंग, तीसरा होता है प्रमोशन, चौथा होता है पीपल, पांचवा होता है प्लेसमेंट, छठवां होता है पैकेजिंग, सातवीं होती है प्रायोरिटी। तो आज का वीडियो यहीं तक था। जिस किसो, किसी को भी atomy के प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी चाहिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, वहां मुझे आप कॉल कर सकते हैं। किसी भी तरह की जानकारी मैं आपको प्रोडक्ट के रिलेटेड दे सकता हूं, business प्लान से लेके हर चीज़ की जानकारी मैं आपको दे सकता हूं। उसके लिए सिर्फ आपको मुझे फ़ोन करना होगा। अगर पेंडुलम डाउजिंग से आपके सवालों के जवाब चाहिए तो उसके लिए भी आपको मुझे फ़ोन करना पड़ेगा। फ़ोन नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो आज का वीडियो यहीं तक था, फिर मिलेंगे इसी तरह के नए नए वीडियो के अंदर में आपके हिसाब से आपके सक्सेस के लिए नए नए वीडियोस मैं हमेशा लेकर आते रहूँगा। तो इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए वीडियोस को, ताकि लोगों को कुछ नया मिले, कुछ सीखने को मिले और अपने business को बढ़ा सके। नमस्कार, धन्यवाद, जय श्री राम।